और भरतपुर से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां कुख्यात बदमाश Vinod pathena पुलिस के हत्थे चढ़ गया है। Vinod pathena के साथ तीन साथियों को भी पुलिस ने गिरफ्तार किया है। और देखिए, बदमाशों को भरतपुर ला रही थी पुलिस, तभी शौच के लिए बदमाशों ने रुकवाई पुलिस की गाड़ी और पुलिसकर्मियों से हथियार छीन किया फायर। जवाबी फायरिंग में चारों बदमाशों के पांव में लगी गोली। पुलिस चारों घायल बदमाशों को लेकर अस्पताल पहुंची है और अस्पताल में Vinod pathena और एक अन्य को जयपुर रेफर कर दिया गया है। दो बदमाशों को भरतपुर में इलाज चल रहा है। और देखिए, ये तस्वीर भी आप तक साझा कर रहे हैं, जहां bharatpur police की ये बड़ी कार्रवाई सामने आई है, जहां दो बदमाशों को जयपुर रेफर किया गया है, तो वहीं दो बदमाशों का इलाज भरतपुर में जारी है। और इस सुपर एक्सक्लूसिव तस्वीरें इस समय आप फर्स्ट इंडिया पर देख रहे हैं, जहां bharatpur police की ये बड़ी कार्रवाई सामने आई है। बदमाशों को भरतपुर ला रही थी पुलिस, तभी बदमाशों के द्वारा पुलिस की गाड़ी रुकवाई गई शौच के लिए और उसके बाद में पुलिसकर्मियों से हथियार छीन पुलिस पर फायर किया गया। और इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी सत्यनारायण शर्मा फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं हमारे साथ। सत्यनारायण, सबसे पहले तो बताइए कि किस समय की पूरी घटना है, क्या कुछ हुआ था?
आगे देखिए, देर रात की घटना है जब कुख्यात बदमाश Vinod pathena और उसके तीन साथियों को bharatpur police हरियाणा से भरतपुर लेकर आ रही थी। इस दौरान रास्ते के अंदर जो बदमाश थे उन्होंने शौच के लिए कहा और उसके बाद में गाड़ी जैसे रुक, गाड़ी रुकी, गाड़ी रुकते ही उन्होंने पुलिस के जवानों के हथियार छीन लिए और उसके बाद फरार होने का प्रयास किया। लेकिन rajasthan पुलिस का सतर्क है, हमेशा सावधान रहती है, सचेत रहती है। ऐसे में पुलिस ने भी फायर जवाबी फायर किया और जवाबी फायर के दौरान चारों बदमाशों के जो पाँव हैं उनमें गोलियां लगी है। उसके बाद में उनको अस्पताल ले जाया गया, जहां पर कुख्यात बदमाश Vinod pathena और उसके अन्य साथी को जयपुर रेफर किया गया और दो बदमाशों को भरतपुर के अस्पताल में भर्ती कराया गया। बता दूं आपको कि कुछ दिन पहले भरतपुर में घटना हुई जिसमें लाल lala annah नाम के एक युवक पर सरेआम गोलियां चलाई गई थी, उस पर लाठी डंडों से हमला किया गया था। तो उसी के आरोप के अंदर जो उनके Vinod pathena है उसको गिरफ्तार किया गया था और इसको भरतपुर लाया जा रहा था, लेकिन इसी दौरान ही उन्होंने भागने का प्रयास किया। फिलहाल चारों की जान जो है खतरे से बाहर है, उनके ऑपरेशन हो चुका है, गोलियां निकाली जा चुकी है और अब पुलिस उनको थोड़ी देर के अंदर वापस से गिरफ्तार करके अपने साथ भरतपुर लेके जाने वाली है। जी आयुषी।
सत्यनारायण, देखिए चार बदमाश थे, दो को जयपुर रेफर कर दिया गया है और दो का भरतपुर में इलाज चल रहा है, उनकी हालत के बारे में बताइए।
देखिए, चारों बदमाशों के पाँव में गोली लगी है, घुटने के नीचे गोली लगी है। ऐसे में चारों बदमाश हैं, उनके जो जान का खतरा नहीं है, उनकी जान खतरे के बाहर है। फिलहाल डॉक्टरों की टीम उन पर नजर बनाए हुए है। लेकिन जहां तक बात की कुख्यात बदमाश Vinod Pathena की, तो काफी बड़ा बदमाश बताया जा रहा है। Vinod pathena भरतपुर रहने वाला है। हत्या, लूट, अपहरण, डकैती कई मामलों के अंदर वांछित चल रहा था और एक्सटॉर्शन फिरौती रंगदारी मांगने का काम करता है। फिलहाल पुलिस के आला अधिकारियों ने जो एस एम एस परिसर है वो उसको घेर रखा है, वहां पर छावनी रूप तब्दील कर चुके हैं। और साथ साथ जो भरतपुर के अंदर अस्पताल है वहां भी सेम हालत है, वहां भी पुलिस के अधिकारियों और जवानों की तैनाती की गई है। फिलहाल पुलिस ये चारों जो बदमाश है उनसे एक साथ पूछताछ करेगी, लेकिन पहले उनका इलाज करवाया जाएगा। इलाज करने के बाद में उनको गिरफ्तार करके पूछताछ भी की जाएगी।
और सत्यनारायण, आप जुड़े रहिए हमारे साथ, आपसे और भी जानकारी लेंगे, पर उससे पहले हमारे साथ हमारे सहयोगी रवि कटारा भी भरतपुर से हमारे साथ जुड़ चुके हैं। रवि, क्योंकि देखिए भरतपुर में बड़ी घटना घटी और पुलिस को एक बड़ी सफलता कह सकते हैं और बड़ी कार्रवाई भी पुलिस की कह सकते हैं, जिसके अंदर सबसे पहले बदमाशों के द्वारा फायरिंग की गई और जवाबी फायरिंग में पुलिस ने भी चारों बदमाशों के पैर में गोली मारी है। ऐसे में भरतपुर के माहौल की बात करें रवि, देखिए देखा गया है कि एक बड़ी कार्रवाई पुलिस के द्वारा सामने आई है भरतपुर में, जहां बदमाशों ने पहले फायरिंग की और उसके बाद में जवाबी कार्रवाई में पुलिस ने चारों बदमाशों के पैरों में गोली मारी। और ऐसे में देखिए भरतपुर के माहौल की बात करें, क्योंकि दहशत व्याप्त होगा लोगों में।
देखिए, अभी दो तीन दिन पहले जो घटना हुई थी भरतपुर में, जो पहलवान था lala annah, जो भी वो हिस्ट्री शीटर था, उसको ताबड़तोड़ फायरिंग उसके ऊपर की गई और लाठियों से हमला किया गया। उसमें लगातार पुलिस बैकफुट पे थी, तो उसमें लगातार आरोप पुलिस पर लग रहे थे। तो ऐसे में पुलिस ने एक बड़ी कार्रवाई करते हुए ए एस पी है भरतपुर मुख्यालय ब्रजेश ज्योति उपाध्याय I P S है, उनके द्वारा लगातार आरोपियों को पकड़ने के लिए टीमें बनाई गई थी। एक जो टीम थी उस टीम ने हरियाणा से इनको गिरफ्तार किया है। बताया जा रहा है कि जो Vinod Pathena का एक और गुर्गा है जिसने lala annah पर ताबड़तोड़ लाठियों से डंडाओं से हमला किया था, उसमें देसवाल नाम का जो है उस, उसको गिरफ्तार किया है। जो जिनको गोली लगी है उन दो को रेफर कर दिया गया है। दो जो गंभीर घायल थे उनको जयपुर रेफर करने के बाद जो जिनके पैर में गोली लगी है उनको भरतपुर उनका इलाज चल रहा है। ये दो जो भरतपुर के आर्मी ऑफिसर जिनका इलाज चल रहा है वो अलीगढ़ के रहने वाले हैं बताया जा रहा है। उनका नाम अभी तक पुलिस के द्वारा खोला नहीं गया है, लेकिन वो Vinod pathena गैंग के ही सदस्य हैं। तो ऐसे में गंभीर घायलों को रात को देर रात्रि को जयपुर रेफर कर दिया गया था। देर रात्रि को जब पूरी घटना का मालूम चला, बड़ी संख्या में पुलिस जाब्ता आर बी एम अस्पताल में तैनात कर दिया गया था और आई जी, एस पी और जो इस पूरे ऑपरेशन को लीड कर रहे थे I P S हैं ब्रजेश ज्योति उपाध्याय, ए एस पी मुख्यालय जो है वो वो मौके पर ही थे। उन्होंने पूरे ऑपरेशन को लीड किया था। उनके निर्देशन पर पूरे जो टीम बनाई गई थी वो मौके पर गई थी और आरोपियों को पकड़ा था। जी
रवि, चार बदमाश थे, उन चारों बदमाशों के बारे में क्या कुछ जानकारी?
देखिए, जो Vinod Pathena कुख्यात बदमाश है, भरतपुर के पास जो गांव है पथेना, वहां का रहने वाला है और lala annah पर जो हमला हुआ था वो बताया जा रहा है रंगदारी और कोई जमीन के संबंधित में हमला हुआ था, जिसमें एक वीडियो भी वायरल हुआ था जिसमें बताया जा रहा है lala annah के करीब पांच गोली पैरों में लगी थी। तो उसमें पुलिस ने लगातार टीमें गठित करने के बाद आरोपियों को देर रात्रि को पकड़ लिया है। और सबसे बड़ी बात जो है कि उसमें करीब दो से तीन पुलिसकर्मी के घायल होने की भी सूचना है, उनकी गोली लगने की भी सूचना है। तो ऐसे में हालांकि पुलिस के अधिकारी इस चीज की पुष्टि नहीं कर रहे हैं, लेकिन एक बड़ी खबर यह है कि क्योंकि भरतपुर में जिस तरीके से दहशत का माहौल था कि लगातार ऐसी वारदातें हो रही थी, बदमाश गैंगवार जैसी घटनाएं हो रही थी, तो कहीं ना कहीं इन चीजों पर रोक लगेगी। और अब पुलिस ने जिस हिसाब से तुरंत प्रभाव से इनको पकड़ा है तो कहीं ना कहीं जो आमजन में विश्वास वाली जो स्थिति होती है वो पैदा होगी। जी
रवि, पूरे मामले के बाद में पुलिस प्रशासन अब क्या कुछ कह रहा है?
देखिए, इस पूरे मामले को लेकर आज जो है पुलिस के आला अधिकारी इस बात को लेकर ब्रीफ करेंगे और बताएंगे कि पूरी घटनाक्रम कैसे हुआ, कहां से इन आरोपियों की गिरफ्तारी हुई और क्या मामला हुआ कि इन इन, इन पर हमला हुआ और पुलिस ने फिर जवाबी फायरिंग करते हुए मैं ये कैसे मुठभेड़ में ये घायल हुए। जी
रवि, देखिए, एक बड़ा सवाल यहाँ पे ये भी खड़ा होता है कि उस समय जब इन चारों बदमाशों को लाया जा रहा था तब कितने पुलिसकर्मी उस वैन में सवार थे, उस बस में सवार थे जिसमें इसको लाया जा रहा था? क्योंकि देखिए, अगर चारों ने एक साथ शौच का बहाना मारा सबसे पहले और उसके बाद में जिस तरह से पुलिस की पिस्टल लेकर के फायर करने का प्रयास किया, यानी कि समझा जा सकता है कि ये पहले से उनके दिमाग में प्लानिंग चली होगी, तभी पूरी वारदात को अंजाम दिया गया। ऐसे में जानना चाहेंगे कि उस वक्त कितने पुलिसकर्मी मौजूद थे वैन में?
देखिए, जो घटना थी जब आरोपियों को पकड़ा गया तो बताया जा रहा है रात के करीब शाम को छह बजे के करीब इस चीज को इनको मौके पर जो टीम थी वो उन्होंने मौके पर इनको पकड़ लिया था। जब वापस लेकर हरियाणा से आ रही थी तो जब इस शौच का ये बहाना बनाया इन्होंने, तो शौच का बहाना बनाते समय इन्होंने जैसे ही शौच का बहाना बनाते उनके हथियारों को छीनने का प्रयास किया तो फिर पुलिस ने जवाबी कार्रवाई की। हालांकि उनके पैर में गोली लगी है, दो गंभीर जो है Vinod Pathena और एक देशवाल जो उसका गुर्गा है जिसने रात को lala annah पर हमला किया था, उनको जयपुर रेफर कर दिया। दो जो अन्य आरोपी हैं, दो बदमाश हैं, वो बताए जा रहे हैं उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ के हैं, जिनमें एक का नाम प्रेमवीर और एक का नाम धीमा है। तो अभी हालांकि पुलिस इस चीज की पुष्टि नहीं करी है, लेकिन ये बात साफ है कि दो बदमाश जो पकड़े गए हैं उनके साथ में Vinod Pathena के, वो यू पी के अलीगढ़ के रहने वाले हैं। जी
रवि, आप बने रहिए हमारे साथ, आपसे और भी जानकारी लेंगे, पर हमारे साथ हमारे सहयोगी सत्यनारायण भी हमारे साथ लगातार फोन लाइन पे जुड़े हुए हैं। सत्यनारायण, अभी थोड़े ही दिन पहले देखिए जयपुर में भी ठीक ऐसी ही वारदात हुई थी। जी क्लब मामले में बदमाशों को लाया जा रहा था और ठीक ऐसा ही पूरा सिलसिला हुआ था जब पुलिस ने जवाबी फायरिंग में बदमाशों के पैर में गोली मारी थी। और अब देखिए दूसरा केस हम देखते हैं कि भरतपुर में ठीक ऐसी ही घटना हुई, पुलिस के द्वारा बदमाशों को लाया जा रहा था, उनके द्वारा फायरिंग की गई, भागने का प्रयास किया गया और जवाबी फायरिंग में उनके पैर में भी गोली लगी। अगर दोनों मामलों को जोड़कर देखा जाए काफी सिमिलैरिटीज सामने आती हैं।
बिल्कुल ऐसी देखिए, अगर पुलिस का इकबाल बुलंद रखना है तो इस प्रकार की घटनाएं होना जरूरी होती है। जब जब भगवान जब जब बदमाश भागने का प्रयास करते हैं उन पर गोले चलानी जरूरी हो जाती है। ये पुलिस के लिए जरूरी हो जाता है क्योंकि बड़ी मुश्किल से जो बदमाश इनको पकड़ती है पुलिसकर्मी और पुलिस अधिकारी, उसके बाद में जब आराम से भाग जाते हैं। लेकिन नए डी जी पी आने के बाद में जो उमेश मिश्रा आए हैं उन्होंने साफ कहा है कि किसी भी सूरत के अंदर बदमाश आपकी गिरफ्त से फरार नहीं होना चाहिए और यही उनके आने के बाद यही असर दिखा है राजस्थान पुलिस के अंदर। ऑपरेशन लंगड़ा चलाया गया था भरतपुर के अंदर, जोधपुर में, जहाँ पर भागते बदमाश के पाँव में गोली मारी गई थी और वही असर यहाँ दिख रहा है। जब बदमाशों ने फरार होने का प्रयास किया तो पुलिस नहीं चाहती कि बदमाश फरार हो जाएं। वो बदमाश जो सरेराह गोलियां मारते हैं, जो एच एस पे हमला करते हैं, उसके बाद उनका जो वीडियो वायरल करते हैं, ऐसे में पुलिस की ओर से जो ये कार्रवाई की गई है काफी अच्छी है और प्रदेश की जनता, प्रदेश के लोग इस कार्रवाई की सराहना करते हैं कि हाँ चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन पुलिस हमारे साथ है, पुलिस का इकबाल बुलंद है। और शायद यही कारण है कि आमजन में विश्वास और अपराधियों में डर की जो भावना है वो कहीं ना कहीं काबिल होती है राजस्थान पुलिस के ऊपर। और फिलहाल जो चारों बदमाश उनका इलाज जारी है, जैसे वो ठीक होंगे उनसे पूछताछ भी की जाएगी। लेकिन जो lala annah है, जैसे कि हमारे साथी रवि कटारा बता रहे थे कि जो lala annah है तो खुद बदमाश थे, उनके ऊपर कुछ दिन पहले हमला किया गया था, उनको गोलियां मारी गई थी। lala annah को भी एस एम एस अस्पताल में रेफर किया गया था, उनका भी यहीं पे इलाज जारी है और फिलहाल जिस पर इसने हमला किया अब वो भी उनके साथ यहीं पर भर्ती है। तो bharatpur police भी यहाँ एस एम एस के अंदर तैनात है और थोड़ी देर में आई जी गौरव श्रीवास्तव भी जयपुर पहुंचेंगे, उसके बाद में इस पूरे मामले की पुष्टि हो सकेगी कि किस प्रकार की घटना को अंजाम दिया गया। फिलहाल डॉक्टरों की टीम उनकी निगरानी करे हुए है, लेकिन राहत की बात यह है कि चारों बदमाश पुलिस की गिरफ्त में है और चारों बदमाश की हालत खतरे से बाहर आई थी।
और सत्यनारायण, जिस तरह का देखिए पूरा मामला सामने और लगातार जिस तरह की घटना सामने आ रही है, क्या लगता है पुलिस का डर कहीं ना कहीं बदमाशों में खत्म होता नजर आ रहा है?
ऐसी पुलिस का डर बदमाशों में खत्म नहीं हो रहा, बल्कि बदमाशों में पुलिस का डर बन रहा है, आमजन में विश्वास बढ़ रहा है, अपराधियों में डर बन रहा है। और यही कारण है कि जो कुख्यात बदमाश Vinod pathena काफी दिनों से फरार चल रहा था, उसने ये घटना करवाई। भरतपुर के अंदर lala annah नामक जो हिस्ट्री शीटर था उस पर हमला करवाया, ताबड़तोड़ फायरिंग करवाई, उसके हाथ पांव तोड़ दिए थे। और उस घटना का जो वीडियो वायरल हुआ था उसके बाद में कहीं ना कहीं ये मैसेज गया था कि पुलिस हमारे साथ है या नहीं है, जनता के अंदर मैसेज था। और जब घटना हुई पुलिस ने महज तीन से चार दिन के अंदर अंदर बदमाश को गिरफ्तार कर लिया।
जी
और जब बदमाश ने पकड़ने का प्रयास किया तो उसके पाँव में गोली मारकर बदमाश को भागने नहीं दिया, बल्कि उनको फिर से गिरफ्तार कर लिया। तो ये ये बात सामने आती है कि राजस्थान की जनता को डरने की जरूरत नहीं है, पुलिस उनके साथ है। हर स्थिति के अंदर जयपुर में देखने को मिला, जयपुर में जो gangster लॉरेंस बिश्नोई है वो पुलिस की गिरफ्त में है। तो माना जा रहा है कि बदमाश का कहर नहीं, राजस्थान पुलिस लगातार आगे बढ़ रही है और लोगों को मैसेज दे रही है कि हाँ, आमदनी विश्वास है, अपराधियों डर के लिए पुलिस फायरिंग भी कर सकती है। ये मैसेज लगातार पुलिस देना चाह रही है, चाहे वो घटना जयपुर की हो, चाहे वो घटना भरतपुर की हो, कि हाँ अब पुलिस को डरने की आवश्यकता नहीं है। अगर बदमाश कुछ ज्यादा बदमाशी करते हैं और भागने का प्रयास करते हैं तो उनको गोली भी मारी जा सकती है। आयुषी।
अब बिल्कुल सत्यनारायण, यानी कि समझा जा सकता है कि अभी जो पुलिस कार्रवाई होगी, पूछताछ होगी, उसमें और भी कई बड़े खुलासे हो सकते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।